नमस्कार दोस्तों, मैं सुनिल आपका होस्ट दोस्त, from e-commerce टेक का तड़का, दोस्तों e-commerce इंडस्ट्री हो, business हो, service इंडस्ट्री हो, कोई भी इंडस्ट्री हो, वहाँ पे service अच्छी देना बहुत जरूरी होता है, अब particularly इस topic में वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि म मैं अच्छी तरह से जानता हो कि हमारी service भी कुछ खास नहीं रही होगी बहुत सारे customers के लिए in the past times, but in future, जो हमने एक कुछ policies है, internal policies वो हम implement कर रहे हैं, हमारे staff के लिए, तो मैं आप लोगों को भी यही policies के बारे में थोड़ा सा update देना चाहता हूँ, और यह bad service या फिर acceptable service, उससे कितना नुकसान हो सकता है, कितना बड़ा financial loss हो सकता है, वो भी मैं थोड़ा सा आप लोगों को समझा देता हूँ, हाँ, मुझे पता है, आप लोग शायद सोचेंगे कि यह अभी ग्यान दे रहे हैं, खुद की service तो है नहीं अच्छी, बढ़ देखिए हमारे दिम associated है, उन लोगों को पता है कि हम लोगों ने कितने सारे numbers हमारे staff के दे रखे है, I think about 8-10 numbers हमारे staff के, direct line numbers, hotline numbers, यह सारे numbers हमने दे रखे है, to communicate directly with them, अगर मैं यह सारी चीजे compare करूं, दूसरी companies के साथ, जैसे Google है, Facebook है, और भी पता नहीं कितनी companies हैं, वहाँ पे आप किसी को भी हमारे staff हैं, उनके साथ directly contact कर सकते है, WhatsApp के दुरू, call के दुरू, mails के दुरू, यह सारे direct access प्रोवाइड किये गए है, और मुझे नहीं लगता कि इतने सारे numbers किसी भी यह companies के लिए कोई प्रोवाइड करता होगा, at this current time, जो भी specially service industry है, ठीक है, बट इतना sufficient नहीं है, बात यह हैं, assign करते हैं, लोग हमें, लेकिन वो work time पे नहीं होता है, तो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा negative impact आता है, हमारे लिए और हमारे customers के लिए भी, हमने यहाँ पे दोस्तों एक नया policy, internal policy हम लेके आए, आप चाहें तो आप भी implement कर सकते हैं, अगर आपके employees खुश है इस बात से, बट हमने यह fix कर दिया है, कि हम यह करेंगे, अब suspense यह है, कि जो भी customers हमारे पास आएंगे, जो भी request हमारे पास आएगी, जो भी leads हमारे पास आएगी, जो भी complaints हमारे पास आएगी, उसकी एक deadline हम set करेंगे, और deadline depending on the customer's issue, या फिर request या leads, वो deadline fix रहेगी, अब होगा क्या अग deadline miss हो जाती है हमारे staff से, तो हमारे staff से penalty वसूल की जाएगी, और आप लोगों को pay की जाएगी, येस, अब ये पूरे world में first time हो रहा है, इससे हमारे staff of course, खुश नहीं है, लेकिन हमें ये implement इसलिए करना पड़ रहा है, क्योंकि हम staff के उपर depend है, work के लिए, ठीक है, अब customers at the end, customers को भी impact होता है, अब हम बहुत time से observe कर रहे थे work कहीं कहीं पे जो है, वो नहीं हो पा रहा था, बहुत बार warnings भी हमने दी, और फिर भी वो work जो है वो नहीं हो रहा था, तो हमने पहले भी warning दी थी कि मैं ऐसा कुछ implement करूँगा, अगर work नहीं होता है time पे तो, बड़ time आचुका है क्योंकि हमने बहुत बार नोटिस किया कि यह चीज जो है वो implement नहीं हो रही है, तो यहां पे होगा क्या कि अगर deadline एक दिन की मिस हो जाती है, तो वहां पे 50 रुपीज की penalty लगेगी, ठीक है, और ऐसा नहीं कि जितना collect होगा, वो पूरा हमारे जो customers हैं, उनको म रखा हुआ है, one to two days of processing time, but service का क्या है, अगर मैं call receive करता हूँ आज, और मैं commitment देता हूँ कि कल तक मैं आपका काम करवा दूगा, और कल तक काम नहीं होता है, उस case में आपको जो भी आपने amount pay की है, उसकी 10% extra आपको उसका refund मिलेगा, मतलब अगर आपने 100 रुपे पे की है, तो आपको 110 के साथ हम उसको refund करेंगे, ठीक है, काम अगर आपको आगे करवाना है, तो जो भी वो penalty fee है, वो आपको हम refund कर देंगे, ठीक है, और वो refund कहां से होगा, हमारे staff के account से, और मेरे account से, ठीक है, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि जिर्फ मैं staff को penalize कर रहा हूँ, करेंगे, अगर काम नहीं होता है, तो मुझे ऐसा लगता नहीं है, particularly कि ऐसा कोई भी काम है, जो time पे complete ना हो, थोड़ा सा organized होना बहुत जरूरी है, और organized होने के लिए हमने कुछ tools भी हैं, वो use की हैं, तो in case अगर आप हमें अप्रोच करते हैं, और किसी task का, या lead का, या जहां पे आपने पैसे pay किये हैं, अगर आपने पैसे pay किये हैं, और आपको service नहीं मिल रही है, उस case में आपको definitely refund मिलेगा, with 10% cancellation fee, refund fee, जो भी कही है, penalty उसके साथ, ठीक है, और कुछ services ऐसी है, जहां पे आपने pay नहीं किया है, उस case में आपको definitely कुछ मिलेगा नहीं, but हमारी और जब भी आप call करें, हमारे किसी staff के साथ interact करें, तो उनसे एक ticket number, task number जरूर ले लें, क्योंकि हो सकता है कि वो task number आपको provide किया किसी staff ने, next time किसी दूसरे staff के साथ बात हो रही है, तो वो task number से आप पूरी details जो है, जो staff है, दूसरा staff, वो पूरी details वहां से pull कर सकता है, और आपको information दे सकता है, ठीक है, तो कोई भी communication होगा, let's say by mail हो, या by WhatsApp हो, और by call हो, अगर आपको कोई deadline दी जाती है, तो वहां पे आप task number definitely insist करके हमारे staff से लीजिए, और वो task number से आप उनके साथ follow up करी, मैंने बहुत सारी companies देखी है, मैंने खुद भी companies में काम किया है, पहले, ये जो policy मैंने निकाली है, ये कहीं पर भी ऐसा नहीं है, मैं first time ऐसा मैं implement कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है मेरे mind में कि मैं penalties उन से collect करूँ और फिर आपको दूँ और service बेटर करूँ, बट ये एक initiative है मेरी तरफ से, और थोड़ा सा जो हमारे staff है, उनको भी थोड़ा सा लगे कि ह responsible रहना बहुत जरूरी है, वरना pocket जो हो थोड़ा सा हलका हो सकता है, ठीक है, तो हाँ, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो दूसरे तरफ मैं कोशिश ये भी कर रहा हूँ कि और लोगों को hire करूँ, तो अगर आपके ध्यान में, एमदबाद में, ठीक है, हमा marketing का काम कर सकते हैं, ठीक है, और SEO का का काम कर सकते हैं, digital marketing का का काम कर सकते हैं, तो आप लोग approach कर सकते हैं हमको for the job, लेकिन full time job रहेगा, और minimum मतलब एक साल तक आपको काम करना पड़ेगा, बीच में आप छोड़ के नहीं जा सकते, ठीक है, तो वो भी एक condition है, तो जिसको भी interest हो, वो personally आके मिल सकता है, अगर उनको लगता है कि वो qualified है, resume में आप भेजेंगे, तो resume देख के मैं confirm नहीं कर पाऊंगा, आपको personally आना पड़ेगा, job के लिए, आप appointment fix कर सकते हैं, और directly आके मिल सकते हैं, मुझे for the job, ठीक है, लेकिन, job मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो मैं नहीं कह सकता है, और आना जरूर पड़ेगा, आपको, okay, so that's it, आज के वीडियो में इता ही कहना चाहूंगा, तो एक बहुती इंपोर्टन अपडेट था, एक नया, नया, एक policy में इंप्लिमेंट कर रहा हूं, I hope कि इस से हमारे, जो staff है, उनको भी benefit होगा, कैसे होगा नही हूं, नहीं हूं यहां पर, तो भी यह काम चलता रहेगा, और एक अच्छी सर्विस हम आगे अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड कर पाई है, so effective tomorrow, which is Monday, कोई भी communication आप करें हमारे staff के साथ, तो प्लीज टेकित नमबर ले लिजेगा, और प्लीस कोशिस करिएगा, कि एक दिन म तो आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्स्राइब कर नहीं हमाद बुलीगा, और जाते-जाते मैं एक चीज़ और बताना चाहूंगा, कि वरक्शॉप्स हमने असाइन कर दिये हैं, शारी, वरक्शॉप्स हमने फाइनलाइज कर दिय हैं, दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, कोलकता, हैदरबाद, बैंगलोर बोल दिया मैंने, एमदबाद, पूने, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगी, वहां से आप जादा जानकारी ले सकते हैं, so thank you guys, take care, God bless you all, bye-bye.